नेक्स्ट क्वेश्चन 2009 का सवाल है। क्वेश्चन से three concentric spherical shells have radius A, B and C और हमें दिया हुआ है C is greater than B which is greater than A and have surface charge density sigma minus sigma and sigma respectively. If VA, VB, VC denotes the potential of the three shells, then for the special condition of C is equal to A plus B, हमें VA, VB को कंपेयर करना है। नाउ सवाल ये जो है आ, मुश्किल नहीं है, लंबा है थोड़ा सा, यहाँ पे Maths आ, के आपके एलिमेंट्री Maths थोड़ी सी ज़्यादा यहाँ पे अप्लाई होएगी, लेकिन ये सवाल मुश्किल नहीं है। अगर आपके फंडामेंटल्स क्लियर हैं तो ये सवाल आसान है, राइट। तो सिचुएशन कुछ इस प्रकार है कि ये अपना एक गोला, दो गोला और तीन गोला, तीन concentric shells हैं और ये आपके shells हैं। इन तीनों का जो रेडियस दिया हुआ है, इसका रेडियस है ए, इसका रेडियस है बी और इसका रेडियस है सी, और इनके ऊपर जो चार्ज डेंसिटी है वो है सिग्मा, माइनस सिग्मा और सिग्मा। ये अपनी तीन चार्ज डेंसिटीज़ यहाँ पे अपने को दे रखी हैं। नाउ uh, सबसे पहले तो हम इनकी uh, ये वैल्यू निकाल लेते हैं कि इनका इनके ऊपर चार्ज कितना स्टोर है। चार्ज कितना स्टोर यहाँ पे कर लेते हैं। सो क्यू ए जो आपका ए के ऊपर चार्ज स्टोर होएगा वो होएगा उसका डेंसिटी मल्टीप्लाइड बाय उसका एरिया। एरिया लिख सकते हैं इसका four pi A square. Similarly Q B ये आएगा sigma multiplied by four pi B square. Similarly charge C के ऊपर हो जाएगा sigma multiplied by four pi C square. ये आपका तीनों के ऊपर चार्ज आ गया। नाउ अब इसके ऊपर हमें लिखना है तीनों का पोटेंशियल क्या होएगा, उन तीनों को फिर मैनिपुलेट करके कंपेयर करना है कौन किसके बराबर है कौन किसके बराबर नहीं है, ये आपका सवाल है, राइट। सो यहाँ पे अगर हम चालू करें तो पोटेंशियल ऑफ ए, ए का पोटेंशियल हम लिखेंगे उसकी अपनी वजह से प्लस बी की वजह से प्लस सी की वजह से। तो इसका पोटेंशियल अपनी वजह से आएगा K Q A divided by A, B की वजह से आएगा K Q B divide by B plus K Q C divided by C. अब ये वैल्यू क्यों आई, इसके लिए आपको थ्योरी में एक बार चेक करना पड़ेगा, बट ये मुश्किल नहीं है। आ, अपना अपनी वजह से तो के क्यू बाय ए आएगा, बी वाले के लिए क्योंकि इनसाइड पॉइंट है उसके लिए यहाँ नीचे बी से डिवाइड होगा, ये वाला सी से डिवाइड होगा, राइट। अब अगर इसकी अगर हम वैल्यू रख दें तो के इसकी जब हम वैल्यू रखेंगे तो ये हो जाएगा के मल्टीप्लाइड बाय इसको, अच्छा इसमें जब हम वैल्यू रखेंगे तो सिग्मा फोर पाई हम सब में से कॉमन ले सकते हैं, सिग्मा फोर पाई तो अंदर बचेगा A square by A plus, अच्छा ये वाला माइनस साइन के साथ आएगा बिकॉज चार्ज डेंसिटी इसमें माइनस है, सो ये बचेगा सिग्मा बाहर आ गया minus B square by B plus C square by C, right.
हाँ, अब इसको भी अगर के को हम एक्सपेंड कर दें one by four pi epsilon से, तो उससे फोर पाई से फोर पाई कैंसिल हो जाएगा। सो आपका VA की वैल्यू आ गई sigma divide by epsilon naught, अंदर बचा A minus B plus C. Now अपने को कंडीशन यहाँ पे स्पेशल कंडीशन जो हम यूज़ कर सकते हैं, जो हमें दी हुई है, वो है कि C is equal to A plus B. इस कंडीशन में हमें VA, VB compare और VC कंपेयर करना है। नाउ इस C की वैल्यू अगर हम रख दें A plus B, C is equal to A plus B, तो a प्लस बी रखते ही आपका बी भी कैंसिल हो जाएगा और जो आपका फाइनल VA बचेगा that will be equal to sigma divided by epsilon naught multiplied by two A. Now ये एक वैल्यू आ गई, इसको भी संभाल के रख लेते हैं। सिमिलरली हम VB की वैल्यू लिखना शुरू करते हैं, तो VB जो आएगा उसको हम लिखेंगे K Q B divided by B, sorry Q A, A वाले इसकी वजह से ये होएगा plus K Q B divided by B plus K Q C divide by C. अब इसमें अगर हम क्यू ए की और क्यू बी और क्यू सी की वैल्यू रख दें तो उसमें हम सिग्मा के फोर पाई ये कॉमन लेके अंदर लिख सकते हैं A square by B minus B square by B plus C square by C, ये अपनी यहाँ वैल्यू आ जाएगी। अगेन के को अगर हम यहाँ एक्सपेंड कर देंगे तो ये बन जाएगा one by four pi epsilon naught और आपका फोर पाई उससे कैंसिल हो जाएगा, तो वी बी की जो वैल्यू आ जाएगी वो हो जाएगी sigma divide by epsilon naught, अंदर बचेगा A square minus B plus C. Again यहाँ पे सी को हम a प्लस बी रख दें तो एक बी कैंसिल हो जाएगा, सो इसकी फाइनल वैल्यू बचेगी sigma divide by epsilon naught multiplied by ये आएगा आपका A square minus B cancel हो गया है तो ये आएगा प्लस टू ए, ये आपकी A square by B भी है यहाँ पे, राइट, तो ए स्क्वायर बाय बी और प्लस टू ए, ये आपकी वी बी की वैल्यू हो गई। क्लियरली हम देख सकते हैं कि VA और VB दोनों बराबर नहीं है, दोनों की वैल्यू में डिफरेंस है, राइट। अब काम रह गया यहाँ पे हमें VC कैलकुलेट करना, तो VC की वैल्यू अगर हम यहाँ पे लिखेंगे तो हम ऐसे लिख सकते हैं VC will be equal to अंदर वाले की वजह से K Q A divide by C plus K Q B divide by C plus K Q C divide by C. Again value रख के sigma K four pi divide by C अपना कॉमन आ जाएगा, अंदर बचेगा ए स्क्वायर प्लस uh, ये वाला माइनस आएगा minus B square plus C square, right. C सबका कॉमन uh, हमने एलसीएम लेके <coughs> सी को बाहर ले लिया है, राइट। अब इसमें यहाँ पे सी की वैल्यू अगर हम फिर यहाँ पुट कर दें a प्लस बी, तो ये वैल्यू बन जाएगी a प्लस बी का स्क्वायर। सो इसको अब हम लिख सकते हैं this will be equal to, अच्छा के को हम फिर एक्सपेंड कर रहे हैं, फोर पाई कैंसिल हो जाएगा, Sigma divide by epsilon naught multiplied by C, और अंदर बचेगा, सी को भी यहीं पे a प्लस b लिख लेते हैं, चलो ये आ जाएगा a प्लस b, है ना, और अंदर बचा a square minus b square plus a plus b का होल स्क्वायर। नाउ अब जब a square plus b, a plus b का होल स्क्वायर को हम एक्सपेंड करेंगे तो आएगा a square plus b square plus two a b, उसमें से b स्क्वायर अपना कैंसिल हो जाएगा, तो अंदर बचेगा sigma divided by epsilon naught, bracket में a plus b multiplied by a square plus a square plus two a b. अब इसमें से अगर हम ए कॉमन ले लें तो बचेगा sigma divided by epsilon naught a plus b, और यहाँ बन रहा है टू ए स्क्वायर, तो उसमें से आपने टू ए कॉमन लिया, बचा a plus b. Now a plus b a plus b cancel हो जाएगा, ये बचेगा sigma divided by epsilon naught multiplied by two a. Now इसको और इसको देख के हम कह सकते हैं कि VA और VB दोनों बराबर हैं, सॉरी VA और VC दोनों बराबर हैं, लेकिन VB डिफरेंट है। सो इसके बेसिस पे हम कह सकते हैं कि VA is equal to VC which is not equal to VB. So इसके बेसिस पे हम कह सकते हैं कि option number D would be the right answer. हाँ राइट। अगेन यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको वार्न करना चाहूँगा, कुछ किताबों में इसका जवाब गलत दे रखा है, इसका सोल्यूशन गलत दे रखा है, उन्होंने आंसर दे के सोल्यूशन डिराइव किया हुआ है, लेट अस अज्यूम समथिंग करके बात कर रहे हैं, वो सोल्यूशन गलत है। अगर आप उस तरह के अजम्पशन लेंगे तो ज़रूरी नहीं है आप हर बार राइट आंसर पे ही पहुंच पाएँ। सो ये इसका प्रॉपर मैथमेटिकल तरीका है इसे करने का, और मैं चाहता हूँ आपका इससे एक्सपोजर हो, आपको ऐसा करना आता हो। राइट। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि option number D would be the right answer.